आज हम बनाएंगे कटहल की सब्जी। जी हाँ, कटहल की सब्जी तो वैसे आपने बहुत तरीके से बनाई होगी, लेकिन आज का ये तरीका देखकर आप बाकी सारे तरीके भूल जाएंगे। सब्जी की ग्रेवी बनाने के लिए ना ही हम कोई मसाला पीसेंगे, ना ही कोई पेस्ट बनाएंगे, फिर भी सब्जी बहुत ही बढ़िया बनेगी। इस तरह से अगर आपने कटहल की सब्जी बना ली ना, तो यकीन मानिए नाॅनव्हेज खाना तो भूल ही जाएंगे। इतनी बढ़िया सब्जी बनकर तैयार हो जाती है और कटहल के अंदर तक फ्लेवर जाएगा। इसके लिए हमने खास ट्रिक का यूज़ किया है। तो चलिए सब्जी बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है 200 ग्राम के करीब कटहल, जिसे हमने अच्छे से कट कर लिया है। आप कटहल के छोटे बड़े पीसेस कर सकते हैं। कटहल के थोड़े से बड़े बड़े पीसेस करिएगा, अच्छे दिखते हैं। तो सबसे पहले हम cooker में एक से डेढ़ ग्लास के करीब पानी डाल देंगे, क्योंकि हम इस कटहल को अंदर तक फ्लेवर देना चाहते हैं, तो इसलिए ये स्टेप करना ज़रूरी है। तो पानी में हमने डाल दिया है नमक और हल्दी पाउडर, आधा चम्मच के करीब जीरा डाल देंगे। बहुत ही फ्लेवरफुल पानी बनेगा और इसका फ्लेवर और भी ज़्यादा इन्हांस करने के लिए हम इसमें डाल रहे हैं हींग। जी हाँ, हींग के पानी में जब कटहल उबालेंगे तो उनका अंदर तक टेस्ट तो जाएगा ही, सब्जी का फ्लेवर भी उभर कर आ जाएगा। तो इस पानी में अब हम दो पत्ता तेज पत्ते के डाल देंगे। बढ़िया। तो चलिए, बहुत ही फ्लेवरफुल पानी तो यहाँ पे बनकर तैयार हुआ है। तो अब इसमें डाल देते हैं कटे हुए कटहल और इसकी एक विसल आने तक हम इसको पकाएंगे। इससे क्या होगा, कटहल के अंदर तक ये फ्लेवर जाएगा और कटहल अंदर तक फ्लेवरफुल लगेगी। नहीं तो क्या होता है, ग्रेवी तो अच्छे से बन जाती है, ग्रेवी का टेस्ट अच्छा आता है, लेकिन कटहल फीके फीके से लगते हैं। लेकिन इस तरह से अगर आपने किया तो कटहल के अंदर तक फ्लेवर जाएगा और सब्जी बहुत ही बढ़िया लगेगी। एक सीटी आ चुकी है तो अच्छे से भाप निकलने देंगे और बाद में cooker को खोलते हैं। देख तो देख सकते हैं कटहल 60 टू 70 परसेंट यहाँ पे कुक भी हो चुके हैं और ये अंदर तक अच्छे से फ्लेवरफुल भी बन चुके हैं। तो चलिए इस पानी से इनको निकाल लेते हैं। इस पानी को फेंकने की गलती आप बिल्कुल भी ना करिएगा, क्योंकि इसी पानी का यूज़ हम ग्रेवी बनाने के लिए करेंगे। तो यहाँ पे हमने कटहल को छान लिया है। ये जो पानी है इसे फेंकना नहीं है, इसी का ही यूज़ होगा आगे सब्जी में, क्योंकि बहुत ही फ्लेवरफुल पानी है।
तो एक स्टेप हमें और करनी है। आप कहेंगे कि क्या है स्वाति, सब्जी तो कटहल की बना रहे हैं, लेकिन इतने स्टेप? जी हाँ, सब्जी तो बढ़िया बनानी है ना, तो कुछ स्टेप फॉलो ज़रूर से करिएगा। सब्ज़ी बनाने के लिए हम ग्रेवी की मेहनत तो नहीं करेंगे, कोई मसाला नहीं पीसेंगे, लेकिन ये दोनों स्टेप ज़रूर फॉलो करेंगे। तो यहाँ पे मैंने सरसों के तेल का यूज़ किया है। थोड़ा सा तेल इसमें डाल दिया है cooker में और जिसमें डाल देंगे उबले हुए कटहल। जी हाँ, इस सरसों के तेल में कटहल जब भून जाएंगे तो उनका फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आएगा। और साथ ही साथ तेल के साथ कटहल को भूनने से कटहल का टेक्सचर भी अच्छा हो जाएगा। इस तेज पत्ता को हम निकाल सकते हैं क्योंकि इनका काम हो चुका है। दो से तीन मिनट के लिए कटहल को अच्छे से भून लीजिएगा। वाह, परफेक्ट। देख सकते हैं थोड़े थोड़े लाल स्पॉट भी आने लगे हैं। तो चलिए इसे अब हम निकाल लेते हैं। और अब हम बनाते हैं सब्जी की ग्रेवी। जी हाँ, सब्जी की ग्रेवी तो बनाएंगे, लेकिन कोई मसाला नहीं पीसेंगे, क्योंकि आज हम मेहनत नहीं करेंगे, पहले ही मेहनत कर चुके हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं फिर से मैंने cooker में तेल डाल दिया है, कुछ खड़े मसाले डाल दिए हैं जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। खड़े मसालों को अच्छे से तेल के साथ भून लेते हैं। और यहाँ पे हमने लिया है लंबा स्लाइस में कटा हुआ प्याज, दो प्याज है, एक टमाटर है, सात से आठ लहसुन की कलियां है और दो हरी मिर्च है, जिनका हम साबुत ही यूज़ करेंगे। साबुत लहसुन की कलियां डाल दी है, प्याज डाल दिया है, हरी मिर्च डाल दी है। और आप कहेंगे कि इससे कैसी ग्रेवी बनेगी, तो आप वीडियो को पूरा देखिए, इसी से ही अच्छे से ग्रेवी बनेगी। हमें इसको पीसने तक की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम मेहनत नहीं करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं प्याज को हमें थोड़ा सा भून लेते हैं, इसको ज़्यादा नहीं भूनना है, नहीं तो क्या होगा, प्याज अच्छे से नहीं गल पाएगा। एक मिनट हो चुका है, तो अब हम डाल देते हैं टमाटर। दो प्याज लिए थे, एक टमाटर लिया था। टमाटर डालने के बाद इसके ऊपर डाल देते हैं नमक, ताकि प्याज और टमाटर अच्छे से और सॉफ्ट हो जाए। और एक बार फिर से सभी चीज़ों को मिलाते हैं। सब्जी बनाते वक्त पहले जब हमने कटहल भुने थे तो हमने सरसों के तेल में भुने थे और बाद में हमने सो, सोयाबीन वाला तेल आता है ना, तो उसी का ही यूज़ किया है। आप चाहे तो पूरी सब्जी सरसों के तेल में ही बना सकते हैं, अगर आपको थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग सब्जी का फ्लेवर अच्छा हो, क्योंकि सरसों के तेल का फ्लेवर थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग आता है। तो मैंने क्या किया, बाद में सोयाबीन वाला तेल यूज़ किया और जो फ्लेवरफुल पानी था ना, जिसे हम बचा के रखा था, उसे डाल दिया है। और इन सब की एक सीटी फिर से लगाएंगे ताकि प्याज टमाटर अच्छे से गल जाए। देख सकते हैं अच्छे से गल चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इनको करची की सहायता से मैश करेंगे।
एक सीटी लगाने से प्याज, टमाटर, बाकी सारे मसाले अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। लहसुन तो पूरी तरह से गल चुका है। और ये जो खड़े मसाले हैं जो हम निकाल देते हैं क्योंकि इनका काम हो चुका है। और करची की सहायता से प्याज और टमाटर को अच्छे से मैश करते जाएँगे। और इसमें जो हमने पानी डाला था ना तो उसको सूखने तक हमें इसको पकाना है ताकि पानी पूरी तरह से ऑब्जर्व हो जाए। देख सकते हैं तेल छूट रहा है, मसाला अच्छे से यहाँ पे बन रहा है हमारा। तो अब डाल देते हैं कुछ मसाले जैसे कि हल्दी पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर, यहाँ पे मैंने छोटा चम्मच हल्दी का डाल दिया है, आधा चम्मच आधा चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक बड़ा चम्मच हमने इसमें धनिया पाउडर डाल दिया है, आधा छोटा चम्मच हमने इस पर भुने हुए जीरे का पाउडर डाल दिया है। सब्जी में नमक, लाल मिर्च का पाउडर आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आज हमें थोड़ी सी स्पाइसी सब्ज़ी बनाएँगे क्योंकि ये सब्ज़ी बहुत ही ख़ास बनेगी। नाॅनव्हेज की सब्ज़ी को टक्कर देनी है तो इसमें अच्छे से सभी मसाले डलने चाहिए। तो जो हमने कटहल को भून के रखा था उसे इस स्टेज पर डाल देते हैं। नमक हमने पहले ही डाला था, जब प्याज और टमाटर को सॉफ्ट होने के लिए हमने पकाया था तभी नमक डाला था, तो इस स्टेज पर नमक ना डालिएगा। और जो फ्लेवरफुल पानी है उसे डाल देते हैं, मिलाते हैं अच्छे से। थोड़ी सी पानी की और यहाँ पे ज़रूरत है तो और सादा पानी डालेंगे। सब्जी आपको कितनी गाढ़ी या रसीली बनानी है उस हिसाब से पानी डाल दीजिएगा। अब डालते हैं हम इसमें एक चम्मच भरकर मीट मसाला, जो साउजी मटन मसाले के नाम से आता है। आप कहेंगे कि ये सब्जी तो वेज है लेकिन इसमें मटन मसाला कैसे जाएगा, तो उसमें कोई मीट नहीं होता है, वो सिर्फ मसालों का कॉम्बिनेशन होता है, जो कोई भी सब्जी हो जिससे टेस्ट और फ्लेवर देता है। तो मसाला आप डाल सकते हैं। सब्जी पूरी तरह से वेज सब्जी है। धनिया डाल दिया है और अच्छे से मिला दिया है। अभी से ये सब्जी देख सकते हैं आप कितनी बढ़िया दिख रही है। तो चलिए अब हम लास्ट में एक सीटी लगाते हैं। तो आप कहेंगे इस स्टेज पर सीटी लगाने की क्या ज़रूरत है? भाई ज़रूरत है, जो कुछ हमने इसमें मसाले डाले हैं वो अंदर तक जाने चाहिए, सब्जी अच्छे से पकनी चाहिए। एक सीटी आने के बाद हमने कुकर को खोल दिया है। आप देख सकते हैं सब्जी कितनी बढ़िया यहाँ पे दिख रही है और कितने अच्छे से कुक भी हो चुकी है, देख सकते हैं आप। इस सब्जी को आप रोटी पराठा के साथ भी खा सकते हैं, ज्वार की भाकरी के साथ तो बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगती है। तो लास्ट में डाल देते हैं हम इसमें कसूरी मेथी। जी हाँ, कसूरी मेथी एक ज़रूर से डालिएगा और अच्छे से मिला दीजिएगा।
इस तरह से अगर आपने कटहल की सब्ज़ी एक बार बना ली ना तो यकीन मानिए उंगलियां चाटने पर मजबूर हो जाएंगे। सब्जी बनाते वक्त जो कुछ मैंने ट्रिक आपको बताई है, जो स्टेप बताए हैं, वो अच्छे से फॉलो करिएगा, आपकी सब्जी भी बहुत ही बेहतरीन बनेगी। और जिसे भी ये सब्जी परोसेंगे वो तो यकीन ही नहीं करेगा कि इस सब्जी में कोई ग्रेवी नहीं बनी है, कुछ मसाला हमने नहीं पीसा है, कोई ज़्यादा मेहनत हमने नहीं की है, फिर भी सब्जी इतनी लाजवाब बनी है। कोई कह सकता है क्या इस सब्जी में ग्रेवी को देखने के बाद कि हमने कोई पेस्ट इसमें नहीं बनाया है? तो एक बार इस सब्ज़ी को बनाना तो बनता है। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई recipe के साथ। तब तक के लिए अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिए। और हाँ, अब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए और recipe को एक लाइक कर दीजिए।